कुद्रत का शाकार माशालला लपाक की खिप्रियाई बियान कर रहा है यह मड वॉलकनों यहां पर भी में मड वॉलकनों के चारों तरफ के मनादे देखाता हूं और इस पे जो असलाम वालेकुम दोस्तों अमीर आप लोग खेरेस्त होंगे मैं हूँ जावत कमर इस वक में मौजूद हूं जिरो पॉइंट पर और आज किस व्लॉग में मैं आपको विजिट कराने लेके जा रहा हूं मड वॉलकनों आतिश फशा जैसा ही होता है कीचल फशा भी कहते हैं जिसे मिट्टी के वहाँ पर लावे उबल रहोते हैं जिसे गैस के दुनिया के बड़े मौड वॉलकनों में शुमारे जोके इस वक बॉलुजिस्तान में मौजूद है जिसे आजायबाद की जमीन भी कह सकते हैं जो कुदरती वसायल कुदरती जखायर से माला माल जिसमें पेट्रॉल गैस लोहा और गोल्ड के जखायर बड़ी मेगदार में यहां पाए जाते हैं तो यह काफी डिसेंट पॉइंट है बॉलुजिस्तान में और दुनिया में चंद गिनोचुने अलाके हैं जहां पर मड वॉलकनों दरियाब हुए वे उनमें से एक अलाका बॉलु के अनों पर और मेरे बैक सेट पर यह प्रिस्टिस अब होप का मुझेस्मा इसके साथ जो सीधी आगे सलक जा रही है यह सलक आएगे जाती है कोटा की जानिब और मैं इस सलक पर सफर करूंगा यह सलक गवादर तक जाती है दोस्तों तो मेरा सफर है मौड वॉलकनों तक जिरो पॉइंट से 85 किलो मीटर के सफर तैगर के मैं इस वक्त मौझूद हूँ यह पैलट करनाता है अगर आप मड वॉलकनों विजिट करने आते हैं तो कोस्टल हाइवे के मनादिर है दोस्तों यह सलक सीधी जाती है गवादर के जानिब यहां पर बोर्ड लगा हुआ है यह देख सकते हैं सपट बीच यहां से 10 किलो मीटर के फासले पर मड वॉलकनों यहां से 4 किलो मीटर का डिस्टेंस से लेफ साइट पर जो यह सलक जा रही और गेंगे और जनाब बदीश यहां पर मेल्शान है अगोर 35 किलो मीटर कुन मलीर के धस्यान ते होंस इस थक्रम स्कार कोस्टल हाइवे से तो आके नए चार किलो मीटर के आपने सपर देकरना है Rockene हम लोग मौजूद है मड़ वालकेनों जो इन सो साथ फिट उचा तक्रीबान धाई सो मीटर बुलंद तरीन और यह स्टेर बना दिये गए यहां पर तक्रीबान चार सो साथ स्टेर जिससे क्रॉस करने के बाद और फिर मजीद उपर कच्छा रास्ता भी है तो चार सो साथ सब्सक्राइब करने के बाद आप पहुंचते हैं चंदरगुब मड़ वालकोनों के टॉप के उपर चलता हूं और फिर उपर का व्यूव आपको देखाता हूं अब दोस्तों फाइनली माशाहला हम लोग मड़ वालकोनों के टॉप पर मौजूद हैं और इस वाग मेरे साथ मेरे अंकल मौजूद है माशाहला सिक्स सेवेंटी सिक्स एरोड तो इन्होंने साले 300 से जाहिए उच्छा साले 300 फिट से जाहिए मड़ वालकोनों सर किया है इ और स्टेप के बाद तगरिवन पचास साथ फिट यह धलवान सता है तो अब यहां पर आईएगा तो इस पॉइंट पर इत्याद किजिएगा तो अंकल से बात्ची करता हूं में अस्सलाव अलेकम अंकल आपने इस उमर में मड़ वालकेलों जो के तगरिवन धाई सो मीटर उचा साले 300 फुट से जादा बुलंद और दुनिया का बुलंद तरीन मड़ वालकेलों इसे सर के हैं क्या कहते हैं कैसा महसूस कर रहा है अपने तास्वराद बताईए बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूं जब सब्सक्राइब का सौक होता है तो इंसान को ऊचा ही नजर न मेरे कैमरेमेन मेरे राइट सेट पर नीचे के मनादर देखा तके तो नीचे देख सकते क्लोज अप करके मेरे कैमरेमेन देखा तके मेरी गारी जो किस वक जस्ट लाक टॉए खिलोने नुमा दिक रही है काफी बुलंद तरी मकाम जापे में मौजूद हूं खुदूरत का शाकार माशालला अलापाक की किप्रियाई बियान कर रहा है यह मड़ वॉलकेन हो और देख सकते हैं यहां ते जो नावा उबल रहा है यह पानी भी मौजूद है इस पर एक ख़तम आपने आगया खिर आप जो होगे तो आप इस दल दली मकाम में आपका धर सकता है आपको परिशारी का भी सामना करना पर दखता है और बैक सैट पर देख सकते हैं यह इंताय खतरनाक धल्वान तो यहां आएं लेकिंगे पर केर्फूल क्योंकि इस पॉंट पर इंताय डेंजिर हैं तो आपको हैल्प ही मिल सकता आप बिलकुल आम तोर पर यहां पर सनाटा होता है इस तरीके तरीके सब्सक्राइब करें बीकिर्फुल यह सामने एक और मट वाल के देख सकते हैं जोब पर कि देखा रहा हूं हुआ ज़ए टो तरीके के आठारा मट वाल केनो दर्याफ हुए है बोलकिस्तान के लागे में और यह चंदर गुट मटवाल के लो जो के सबसे बड़ा मटवाल के लोग आ जाता है दोस्तों इंशाला ताला मैं आएंदर दिनों भी कोशी करूँगा कि पाकिस्तान के खुश्वत मकाम को एक्स्प्रोर कर दको अपने विलॉग के तुरू आपको विजिट करा दको तो यह अल्ला कोशी करें जो इसका सीड़ी वाला हिस्ता है उती जगह पर रहके इस जगह को विजिट करें और इसके चारो तरफ स्ट्रॉंट्टी में गुमने की कोशी इना करें प्रीज कि चारो तरफ इंताए खतरनाग ढ़लवान है और साड़े की तो फिट हुचा यह मगाब है अब आपना बहुत खाले की खुच जई है अब आपीज होना थे माल बहुत खाले की जगी गन्यूंड़ दुच जग थे विदे खाले की तोध की शारो तरह के खुचा थे एकिर झाभ प्लवान से दिक साहत है झाल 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 झाल